दोस्तों मेटको केर के एक नए वीडियो में आपका बहुती स्वागत है आज हम जानेंगे कि मलेगिया के सिम्टम्स क्या होते हैं बहुत सारों को बुखार आता है कोई टाइफाइट समझता है कोई कुछ और समझ रहा है मतलब तरह तरह की चीज़ें होती रहती हैं तो इस वीडियो के मातले हम से आप बिल्कुल के लिए समझ जाएंगे कि क्या दर्द कहां पर होगा पूरी बॉड़ी में क्या क्या चेंज़ेंगे पेट में क्या प्रावलम हो सकती इसी तरीके से और कौण कों सी चीज़ मिलती है मलेडिया के बुखार में या मलेरिया में तो सबसे पहले आप उपर से देखें कि बेन एरियाज यानि कि दर्द कहा हो सकता है तो जो पेशेंट होगा उसको पेट में दर्द हो सकता है अगर हम होल बॉड़ी की बात करें तो उसको ठंडी लगेगी चिल्स होगा फटीग होगा ठकान होगी बुखार होगा नाइट स्वेट्स रात में पसीना होगा इसी तरह शिवरिंग होगी वो कंबल मांगेगा और स्वेटिंग पसीना भी उसको होगा ऐसा अगर किसे को बुखार आता है यानि बुखार ठंडक लगके आता है साथ में पसीना होगा साथ में उसको कपकपी होगी और बुखार कु 吃 140 यानी कि पेट में उसको क्या पराणिम हो सकती है तो डायिरिया लूज मोशन हो सकता है नाजिया उल्टी हो सकता है और वोमेटिंग नाजिया यानि कि मतली आ सकती हो इसको उल्टी भी हो सकती है इसी तरीकि से also कामन कौन कौन से चीज़ और मिल सकती है तो fast heart rate यानि कि उसका heart rate दिल की धरकन होती है वो मलेरिया में बड़ी होती है जब कि टाइफाइट में कम होती है और headache की बात करें सर में दर्द होता है mental confusion होता है patient confusion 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 पेवर यहने बेखाइट की लुटा होता है इसी तरीकी से पैलर यानि कि उसकी अगरा आँख कऊब देखेंगे नेची से थोड़ा सा तो पैलर मिलता है पैलर का मतलब यह होता है कि उसका हेमोगलोबिन कम हो जाता है हेमोगलोबिन खून कम हो जाता है मलेरिया में खून कम हो जाता है क्योंकि हेमोलाइसिस होती है आरवीसी टूटते हैं उसमें उसकी वैसे खून कम हो जाता है पिशाप का रंग लाल हो हलका सा red color का मिलता है क्योंकि उसमें खून जो है और इसी तूटता है उसके वैसे ये problem होती है तो अब हम ये हमने ये समझ दिया कि अगर किसी को पेट में दर्द है बुखार ठंड़क लगकर आ रहा है साथ में कपकपी हो रही है और कुछ दिर के बाद 24 गंडे के बाद या 20 गंडे के बाद उतर जाता है उसके बाद फिर चाड़ जाता है इस तरीके से किसी को डाइरिया है साथ में लूज मोशन है उल्टी हो रही है इसी के साथ साथ उसका heart rate बढ़ा हुआ है दिल की धरकन जो आम दोर से 70 to 60 to 80 होती है अगर किसी का 90 है 95 है अगर heart rate तो हमको समयना चाहिए कि हो सकता है उसको मले दिया और सर में दर्द हो सकता है Milton confusion यानि कि mental confusion यानि कि उसको confuse होगा वो बहुत जादा परिशान होगा और पैलर साथ में यानि कि उसके आँख जो अगर आप देखेंगे तो उसमें हमोगलोबीन उसको कम होगा तो दोस्तों यह रही मलेरिया की कुछ लक्षा ना उसकी कुछ सिम्टम्स अगर ऐसी की चीशी को प्राबलम होती है तो आपको फॉरन उसका मलेरिया की जांच कराने चाहिए डॉक्टर से मिलना चाहिए और उसका एलाज कराना चाहिए दोस्तों यह रही जानकारी मलेरिया की सिम्टम्स के बारे में अगर आपको जानकारी पसंद आए तो यह यह को लाइक करें चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें थाइंक्स वाचिंग दिस वीडियो